प्रदेश बीजेपी ने बीती रात को प्रदेश को आरेकारी समिती की खोशना की लेकिन इसमें शिवराद सिंधिया समित सभी पदाधिकारियों की जाती भी लिख दी गई जाती बताने पर जब विवाद बढ़ा तो देर रात एक बजे नई लिस्ट को जारी किया गया जिसमें से जाती वाला कॉलम हटा दिया किया दरसल बीजेपी कारिच समिती की सूची में पदाधिकारियों के नाम के आगे उनकी जाती लिख दी गई बीजेपी के आधिकारिक वाटसाइब ग्रूप पर सूची डाली गई थी लिहाजा ये तेजी से लिस्ट वाइरल भी हो गई जौती वाली सूची पर विवाद बड़ा तो ग्रुप से सूची को डिलीट कर दिया गया और देर रात करीब एक बज़े नई सूची जौरी की गई जुसमें पदादिकारियों की जौती का जिक्र नहीं है इस बीच बीजेपी कारिसमिती में पहली बार जोती रादेत सिंधिया के कुछ समर्थों को भी जगय मिल गई है सिंधिया समर्था के मर्ति देवी को कारिसमिती सदस्य बनाये गया है जबकि रगुराज कंसाना और गिर्राज विशेश आमंत्रित सदस्य बने है सिंधिया समर्थ तक भोपाल के युवा नेता, कृष्णा, गाडगे भी कारिसमिती सदस्यों की सूची में शौमिल है कॉंग्रेस छोड बीजेपी में आने वाले एंदल सिंग कंसाना को भी कारिसमिती का सदस्य बनाया गया है इन दोर में कोरोना के मामले कम होने के बाद एक बार फिर अनलॉक किया गया है ऐसे में पिछली गलती ना दोराई जाया इसको लेकर बीजेपी नेताओं द्वारा जन जागरण अभियान चलाया गया जिसके तहत बीजेपी के नगर अध्यक्ष गौरव रणदिवे और कई बीजेपी नेताओं ने लोगों को जागरूख किया और लोगों से कोविट प्रोटोकॉल पालण करड़े की अपेल की साथी उन्होंने क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते है शहर के प्रमुक सारे ऐसे बाजार जहां पे भील लगती है वहां पे जा रहे हैं और उनको यह आगरा कर रहे हैं कि कोरोना अनुकूल वहवार करें शोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें गोले बना के खड़े रहें मास्क लगाएं भी और जो दुकान में आता है उसको लगवाएं भी साथी साथ वेक्सिनेशन पे जोर दे रहें तो कोरोना को लेके यह लगातार हमारा जंजागरिती अभ्यान चल रहा है जो आगामी आने वाले दिनों में और चलता रहेगा और रोज हम 9 बजे से लेकर तो 11 बजे तक 2 घंटे शहर के सभी प्रमुख बाजारों में जाके कोरोना प्रोटोकॉल का पालन का गया है कि पिछले दिनों इंदोर उजयन और मंसौर जिले में हुए सामपरदाइक दंगो के पीड़तों को मुआवजा जारी किया जाए और लापरवाही करने वाले अधिकारियों पर कारेवाही हूँ गौरतलब है कि इंदोर उजयन और मंसौर में रामबंदिर के लिए चंदा वसूलने के दोरान सामपरदाइक हिंसा की गई थी मुस्लिम समुदाइ के घरों में तोड़ फोड़ वा मार पीट की गई थी वही जिस सरे से केज़ दर्ज होना चाहिए था उस तरीके से भी वो केज़ दर्ज नहीं हुए थे वही राज साशन से मांग की गई है कि जिन परिवारों को नुकसान पहुचा है उन्हें तोरंत मुआवजा दिया जाए और संबंदित कलेक्टरों पुलस अधिकारियों के खिलाफ विजाच और कारेवाही की जोई वही इस मामले में साथ दिन में जवाब मागा गया है धार में लगातार पैट्रोल और डीजल के दामों में इजाफा देखा जा रहा है एक और लोगों को कोरोना से परिशारी है तो वहीं दूसरी ओवर बढ़ते पैट्रोल के दामों से भी लोग परिशान है आपको बता दी कि पैट्रोल और डीजल के दाम 105 रुपे 95 पैसे तक पहुँच गए हैं ऐसे में वहन चालोकों का कहना है कि आगे जाकर मजबूरन वह वहन चलाना ही छोड़ देंगे लेकिन अब माना जा रहा है कि आगे भी पैट्रोल और डीजलों के दामों में इसी तरी प्रदेश में जूनियर डॉक्टरों के बाद अब नर्सिंग एसोसियेशन ने हरताल पर जाने का निर्ण ने लिया है अपनी लंबित मांगों को लेकर पूरे प्रदेश में नर्सिंग एसोसियेशन द्वारा साथ दिन काली पठी बांध कर कार किया जा रहा है वहीं एमवाई अस्पिताल में 750 नर्सिंग स्टाफ ने काली पठी बांध कर विरोध जताया वही नर्सिंग एसोसियेशन ने बताया कि हमने पूरे कोविट काल में पूरी लगन से काम किया हमारे कई साती इस काल में शहीद भी हुए हमारी मांग है कि उनकसे कि परिजनों को अनुकंपा न्यूक्ती के साथ उन्हें कोरोना योद्धा के रूप में सम्मानित किया जाए साथ यूच्छस्तरिय वेतनमान दो ग्रेड अन्य राज्यों की तरह मद्ध्रदेश में कारिरत समस्त नर्सिस को भी दिया जाए वही पुरानी पेंशन योजना को भी लागो किया जाए मद्ध्रदेश की राजधानी भोपाल में भी कोरोना के एक नए केसों की सच्छा में गिरावट आने के बाद अब वहां भी अनलॉक की प्रक्रिया शुरू की जा रही है भोपाल में गुरुवार से बाजार खोले जा सकेंगे तो सिर्फ रविवार को ही कोरोना कर्फ्यू लागो रहेगा भोपाल के कलेक्चर अविनाश लावानिया ने देर रात या आदेश जारी कर दिये हैं साथ ही नई गाइड लाइन्स भी जारी कर दी गई हैं नई गाइड लाइन्स के मताबिक अब भोपाल में सिर्फ रविवार को ही कोरोना कर्फ्यू लागो रहेगा जबकि इस से पहले कोरोना कर्फ्यू शनिवार और रविवार को लागो रहता था इसके अलावा हर शाम आठ बजे से सुबह च्छे बजे तक नाइट कर्फ्यू भी लागू रहेगा नए आदेश के तहित अब है सेलोन भी खुले जाएंगे वही इस पूरे मामले पर हमारे MP है धर्मेंद्र हमारे साथ जोड़ चुके हैं अपरेल माई दोनों में उसका फुल लॉक्डाउन रहा लेकिन अब इस्तिती सामान ने हो गई है और कोरोना के मरीज जो आए दिन जो अधिक मात्रा में निकल रहे थे वो अब उसकी संक्या घटकर पांसो सारे पांसो करीब रह गई है नरुत्तों मिश्रा के मुताविक अग इसके अलावा जो रोजमर्रा की जिंदकी में जो भी दुकाने जो खोली जाती थी जा इसके अलावा जो भी किसी नीचीज की दुकाने है वो सब कुछ खोली जाएंगी और सभी इसे सामाने रहे केवल ग्रवाला जो इलाका है जिसा कि शॉपिंग मॉल हुए या टॉकी के लिए तो भोपाल से एक अच्छी ख़बर देखने को मिली है जो अब कोरोना कर्फ्यू को हटा दिया गया है आपको बता दें कि आज ही भोपाल डियम ने नई गाइडलाइन्स को जोरी किया है जिसके बाद अब अनलॉक की प्रक्रिया एक बार फिर भोपाल में शुरू कर दर्च की जा रही है जिसके बाद आज दें ने बड़ा आदेश लागू करते हुए भोपाल में अनलॉक की प्रक्रिया को शुरू करने के आदेश जारी कर दिये हैं साथ ही नई गाइडलाइन्स भी उन्जारी कर दी गई है जिसमें बताया गया है कि कल से अनलॉक की प् चुकी है इंदोर पुलिस ने 24 घंटे के अंदर हत्या का खुलासा किया है दरसल हीरा नगर थाने के भानगर इस्तित इट भटे में सुमवार सुभै युवक का रक्त रंजित शव मिला था चाकों से गोद कर युवक की हत्या की गई थी जिसका खुलासा करते हुए पुलि पुलिस बागरी जी बताया कि आरोपियों के पास से तेन चाकों और म्रत युवक की बाइक भी बरामत की गई है इसके बाद पुलिस ने उसमें तप्तिस करी उसकी पहचान करी उसकी पहचान संदेश सर्मा के नाम से हुई और बाद में जब पुलिस ने इसमें इन्वेस्टिकेशन किया आंगे इसकी पतारसी करी तो ये बाद इसमें समझ में आई कि ये जो है इसका भी अपराधिक रिकार्ड है दस मामले इसमें काईम है बाइक चोरी के डिफरेंट उसमें और ये भी जो है गुना पुलिस का रिश्वत लेने का एक मामला सामने आया है दरसल लोक्त मामला रागोरा गर्ड थाना शेत्र का बताया वज़ा रहा है जहां एक पीडित परिवार ने पुलिस पर एक लाख दस हजार रुपए रिश्वत लेने का आरोप लगाया है पीडितों के अनुसार पुलिस ने एक शक्स को छोड़ने के लिए परिवार से एक लाख रुपए की मांग की वहीं आप पीडित परिवार ने पुलिस अदिक शक राजीव मिश्ट्रा को ग्यापन सौप कर आरोपियों के खिलाफ कारेवाही करने की मांग की है साथ ही उन् पूरे मामले पर गुनार समादाता जारलंग सिंग हमारे साथ जूड़ चुके हैं तुछ बताइए क्या खुश है यह पूरा मामला पुलिस ने आरोपी बनाया जिसको वो आठा पिसवाने के लिए अपने गाउं से रादोगड़ की हो रहा रहा है था तो पुलिस ने चेकिंग कि दौरान उसको पकड़ा और पकड़के उसको ठाने ले गई उसकी शिरिफ जात पूची गई थी कि आप कौन कास्ट हो तो उ अनिगर होने के नाते हो तो थाने ले गई घए थाने में उसको पिठा लिया गया फिर उसके बाद में उसको पुडाया रमकाया गया तो परि जनांड को बुलाया गया थें परिजनों को बुलाने के बाद मां इसमें एक लाघ 10,000 रुपえ की डिमांड़ रखी गई तो os जिए तो जिस प्रकार से पूरा आया है तो उस अनूतार अभी पुलिस की ओर से कोई Séरों recording है जी तो बहुत बहुत शुक्रिया जालम इस तमाम जानकारी के लिए तो गुना से आपको एक ख़बर बता रहे थे हैं जाप पुलस कर्मियों का रिश्वत लेते हुए एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है तो बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की ओर जहां इन दौर नार्कोटिक्स विभाग को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां NCB की टीम ने दो लोगों के पास से 50 किलो गांजा बरामत किया है जिसकी कीमत 50 लाक रुपे बताई जा रही है बताई जा रहा है कि दोनों आरोपी बाइपास के रास्ते बढ़वानी से इ दोनों ने आज गांजे की कारवाई की है इसमें दो आरोपियों के कबजे से 50 किलोग्राम गांजा जब किया है दोनों आरोपी गांग वरला जिला वरवानी के रहने वाले हैं एक का नाम है गोकुल माली और दूसरे का नाम है नूर अल्या तो दोर से एक खबर साब ने शैनवाज आपको मेरी आवाज आ रही है है आपको बता दे कि उस्वाल लगर में घर के बाहर बैठे एक युवक्स शराब के नश्य में आए कुछ युवकों ने शराब पीने के लिए पैसे मागे वही शराब के पैसे ना देने पर उन दोनों में विवाद हो गया इससे विवाद में अपने बेटे को बचाने है जबकि आन्ने के तलाश अभी भी जारी है शिवम जिसने वीजवचाओ किया इन दोर के सदर बाजार थानाशेतर में महिला ने फांसी लगा कर आत्मत्या कर ली आत्मत्या का कारण पैसो के लेंदेन का विवाद बताया जो रहा है वहीं मृत्का के परिजनों ने ससुराल पक्ष पर हत्या का आरोप लगाया है दरसल सदर बाजार थानाशेतर के भोई महला में रहने वाली महिला लक्ष्मी ने अपने घर में ही साड़ी से फांसी का फंदा लगा कर आत्मत्या कर ली महिला के पास से एक सुसाइड नोट भी बरामत किया गया है जिसमें पैसो का लिंदेन पर विवाद कारण बताया जुआ रहा है हलाकि महिला के माई के वालों ने ससुराल पक्ष पर हत्या का आरोप लगाया है रीवा में मौनिंग वॉक के लिए घर से निकली यूवती का शौम विलने से संसनी मच गई बता दे कि मरने से पहले यूवती ने अपने एक दोस्त को अपनी एक सेलफी भी भीजी थी दरसल मामला बिच्वा थाना शूर्ट का बताया जा रहा है जो रानी तालाब के पास रहने वाली यूवती नेहा हर रोस की तरह मंगलवार को भी रानी तालाब में मौनिंग वॉक के लिए घर से निकली थी लेकिन वो वापस घर लोट के नहीं पहुची जिसके शिकायत परिजनों ने थाने में दर्च कराई वहीं यूवती का शव बिच्वा थाना अंतरगत सिलपरा नहर में मिला लेहाजा उसके दोस्त्ने आनुहुरी को भाप लिया और सेलपी में यूवती नहर के किनारे खड़ी दिख रही थी जिसके बाद त्कायल पोलिस को इस पूरी घटणा की जानकारी दी गई इसके बाद पोलिस ने सिलपरा नहर में रेस्क्यू अभ्यान चलाया वहीं घंट करीब 10 वजे थाना विश्या को सूचना मिली थी, कि इस सोबह एक लड़की जो है मौनिंग वाग के लिए रानी दलाब गई थी, रानी दलाब के बाद वो कहां से ले गई पता नी चला लेकिन कुछ घंटे वाज जो है, उसके जो दोस्त है, उसके पास फोटो आई है सिल्प कि जो है, आपकी मौनिंग वाग के लिए निकली थी, लेकिन वहां कैसे पोँच गई, उसमें कहीं ने कहीं जो आपका दिली तिवारी नाम का एक लड़का है, उसका कहीं ने कहीं रोल है, और वही संदे के घेरे में आ रहा है, तो हम लोग दोरा चानमीन की गई, गात में क कि गई, तो कोई जानकारी नहीं मिली, आज सुबह जब सार्चिंग चल वही थी, हमगाड के दौरा, तो बोड़ी मिली है, जिसमें पैचान हुई है, कि नेहार पटेल नाम की लड़की है, और उसको लेकर अभी संदेहात नक तो है, जो भी अगर कोई मामने है, शिवनी के 16-16 के अंतरगत आने वाले ग्राम भरिया टोला में बारिश की वज़े से दीवार गिरने से बड़ा हाथसा सामने आया, आपको बता दे कि एकी घर की कच्छी यानी मिट्टी की दीवार तेज बारिश के कारण डह गई, जिसकी वज़े से घर के कई लोग दीवार की तीचे दब गए, खायलो को ग्रामीडो की मदद से बहार निकाला गया और अस्पताल में ततकाल भड़ती करवाया गया, वहीं दो बच्चों की दिवार के दीचों दबने से मौत भी हो गई और इसी के साथ मदद प्रदेश की खबरों में फिलाले इतना ही, देश दुनिया की बाके के तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं प्राइम टीवी के साथ, नमस्कार झाल